ऑल राइट, आज डेट है 18 अक्टूबर, ठीक है। और देखते हैं कल के दिन में मार्केट ने क्या, सेवनटीन अक्टूबर को क्या किया मार्केट ने, ठीक है। निफ्टी और बैंक निफ्टी अगर दोनों की बात की जाए तो ये सारे लेवल्स जो हैं आपको पहले से मिल गए थे। इक्यावन सात सौ चार के नीचे मैंने बोला था क्लोजिंग मिलेगा तो मार्केट फिर बियरिश हो जाएगा, इधर से आप बियरिश हो सकते हो, हम लोगों ने पकड़ा भी, यहाँ पे ट्रू ब्रेकडाउन पैटर्न भी बना था। तो ये सारा चीज़ ऐसा नहीं है कि भैया चार्ट बनने के बाद बताता हूँ, चार्ट बनने के पहले बताता हूँ, ठीक है। और निफ्टी फिफ्टी का भी हमारा ये वाला लेवल था, चौबीस आठ सौ छियासी का लेवल था, इसके नीचे क्लोजिंग मिलेगा तो मैंने बोला था कि मार्केट में बेयरिश हो सकता है, ठीक है। अच्छा, अगर बात की जाए, जो मैं पैटर्न की बात कर रहा हूँ वन डे टाइम फ्रेम पे, पिछले शायद तीन चार दिनों से ट्रेड प्लान वीडियो में बना रहा हूं, तो मैं तो ज्यादा नहीं बोलूंगा, आप ही मुझे बताइए कि कौन सा पैटर्न था और क्या किया उस पैटर्न ने, क्या ये पैटर्न पूरा फॉर्म हो चुका है। मैंने जब मार्केट यहाँ पे था, इस ग्रीन कैंडल में था, तभी मैं तीन दिन से बोल रहा था कि ये वाला शोल्डर टू फॉर्म हो सकता है, क्योंकि पैटर्न हमारा बनना था, ये रहा शोल्डर वन, ये रहा हेड और ये रहा शोल्डर टू। तो आज ये इंपॉर्टेंट लेवल देखने को होगा हमें कि जैसे फॉर एग्जांपल अगर ये वाला लेवल टूटा ना, चौबीस छह सौ का लेवल के आसपास है, अगर ये टूटा तो मार्केट में नेक्स्ट सपोर्ट आ सकता है सीधे यहाँ तक का चौबीस चार सौ तक का, ठीक है। और यहाँ से रिवर्सल के भी चांस है, तो अभी मार्केट में फिफ्टी फिफ्टी परसेंट ही है। अच्छा, एक और चीज, अभी का ओपनिंग देख लेते हैं, उससे हम डिसाइड कर लेंगे कि अभी क्या हो सकता है। आज जो हमारा ओपनिंग होने वाला है भैया एक सौ चौंतीस पॉइंट मार्केट बेयरिश रहेगा, ठीक है, सीधी सी बात है। एक सौ चौंतीस पॉइंट नेगेटिव ओपन होने वाला है निफ्टी, और बैंक निफ्टी की बात की जाए तो ढाई सौ तीन सौ पॉइंट नेगेटिव ओपन होने वाला है, प्री ओपनिंग में ही बता दे रहा हूँ, ढाई सौ तीन सौ पॉइंट, क्लियर है। तो ब्रेकडाउन भी दे चुका है, तो अब नेक्स्ट टारगेट हमारा चौबीस चार सौ तक का ईजिली आ सकता है, क्लियर है। और अगर रिवर्सल किया तो लाइव मार्केट में आपको अपडेट करूंगा, Free Telegram Channel पे जो भी ज्वाइन नहीं होंगे ज्वाइन कर लीजिएगा, सारा चीज अपडेट लाइव मार्केट में भी वहां पे आपको मिलते रहता है। सेम चीज अगर मैं बैंक निफ्टी की बात करूं वन डे टाइम फ्रेम पे, ये रहा बैंक निफ्टी को भी हम लोगों ने वन डे टाइम फ्रेम पे लगा लिया है, रिमूव ड्राइंग्स करते हैं, ठीक है, ये रहा। इसमें भी मैंने आपको पहले से ही बोल रखा कि भैया रिवर्सल पॉइंट आ चुका है बैंक निफ्टी का, शोल्डर वन, ये रहा हेड, ये रहा शोल्डर टू। शोल्डर टू का फॉर्मेशन हो चुका है। आ, कल जो गिरावट आई है उसको कैप्चर भी कर सकते थे आराम से। मैंने बोल भी रखा था फिफ्टी टू थाउजेंड का लेवल है, स्ट्रॉन्ग लेवल, यहाँ से मार्केट रिवर्स ले सकता है शोल्डर टू का फॉर्मेशन। तो बैंक निफ्टी का जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा करीब करीब फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास का टारगेट रहेगा, पचास पाँच सौ का, ठीक है। वैसे तो ओपनिंग 300 पॉइंट के आसपास नेगेटिव ही होना है बैंक निफ्टी को, मतलब आराम से आ जाएगा इतने तक का, ठीक है। इक्यावन हजार के नीचे गया तो आराम से पचास हजार का टारगेट आप रख सकते हो, ठीक है। अब देखते हैं शॉर्टर टाइम फ्रेम पे, पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे मार्केट क्या कर सकता है, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ करते हैं, उसके बाद फिर डिसाइड करें कि भैया आज मार्केट क्या क्या हो सकता है। चलिए पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे वापस से चले जाते हैं, ये रहा।
सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ किया जाए, ठीक है। देखते हैं कि गैप डाउन ओपनिंग है तो थोड़ा सा नीचे की तरफ ही ध्यान देंगे। ये रहा प्रीवियस डे क्लोजिंग पकड़ा मैंने, उसके बाद और नीचे जाने के लिए मुझे चार्ट के पीछे जाना पड़ेगा, यहाँ कहीं पे ये रहेगा दूसरा सपोर्ट की लाइन, और नीचे जाने के लिए और भी पीछे जाना पड़ रहा है चार्ट के। तीसरी लाइन हमारी यहाँ कहीं पे आ जाएगी, चौथी लाइन हमारी ये रही यहाँ कहीं पे आ जाएगी, ठीक है। ये चार लाइन नीचे की तरफ हो गया। बाई चांस मार्केट रिवर्सल किया तो ये वाला रहेगा एक लाइन, ठीक है। उसके बाद सेकंड लाइन हमारा रहेगा यहाँ कहीं पे, क्लियर। ये हमारा आज के लिए रह जाएगा support and resistance. Market open होगा हमारा भाई और ज़्यादा नीचे ओपन होगा, ठीक है, तो और नीचे लेना पड़ेगा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस हमें। चलिए ड्रॉ कर लेते हैं नीचे की तरफ भी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 130 पॉइंट तो नेगेटिव ही ओपन हो रहा है गिफ्ट निफ्टी को देखकर। ये रहेगा एक लाइन, ये रहेगा एक लाइन। देखो यार, जब भी, भी मार्केट ना बिग गैप अप और बिग गैप डाउन होता है ना, तो उसके बाद हो सकता है कि मोमेंटम खत्म हो जाए। अगर वो नेगेटिविटी मेंटेन रही तो मोमेंटम खत्म नहीं होगा, अदरवाइज मोमेंटम खत्म हो जाता है। तो फिर देखते हैं क्या क्या डिसीजन लेना, लाइव मार्केट में अपडेट करेंगे। अगर मोमेंटम खत्म हो जाएगा तो फिर हम आज के लिए ट्रेडिंग नहीं करेंगे, क्योंकि कल ऑलरेडी बहुत अच्छा पैसा बना है, चाहते नहीं है कि मार्केट को दे दे वापस से, ठीक है। ये रहेगा मेरा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। मार्केट मेरा करीब करीब यहाँ से ओपन होगा, चौबीस छः सौ के आसपास ओपन होगा, तो ये सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस आपके काम आ जाएगा, क्लियर है। नीचे के लिए भी अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ये रहा, ये स्क्रीनशॉट्स आप लेके रख सकते हैं। चलिए ड्रॉ किया जाए बैंक निफ्टी में। बैंक निफ्टी में अगर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस की बात की जाए तो एक लाइन यहाँ पे आ जाएगा, एक लाइन इस वाले बॉटम पे आ जाएगा, ठीक है। और नीचे की तरफ बात की जाए 300 पॉइंट के आसपास नेगेटिव ओपन होने वाला बैंक निफ्टी, तो 300 पॉइंट अगर मैं मानूं तो यहाँ कहीं से ओपन होगा, ठीक है। तो नीचे की तरफ भी ड्रॉ करना पड़ेगा हमें support and resistance bank Nifty में भी। ये रहा एक लाइन, उसके बाद ये रहा इसके नीचे का लाइन। आप भी देखते जाइए मैं कौन कौन से पॉइंट्स कैप्चर कर रहा हूँ, मार्केट 90% उसी पॉइंट्स को फॉलो करता है, ठीक है। ये रहा, ये सारी चीज मैं देख रहा हूँ, ये रहा प्रीवियस डे क्लोजिंग, ये रहा रिवर्सल, ये रहा क्लोजिंग, ये रहा ओपनिंग, ये सारा चीज मैं पकड़ते जा रहा हूँ, ठीक है। तो इसलिए आपके सामने ड्रॉ करना सिखाता हूँ ताकि आप भी सीख सको। और नीचे की तरफ अगर मार्केट गया तो ये वाली लाइन रहेगी, उसके नीचे ये वाली लाइन, उसके नीचे ये वाली लाइन, क्लियर है। ये तीन लाइन रहेगी। गैप्स कितने हैं, गैप देख लिया जाए, गैप है करीब करीब 170 पॉइंट का, सही है, गैप भी चलेगा। देखते हैं, ह्यूज गैप डाउन होने वाला है, तो अगर मार्केट रिवर्सल लिया तो फिर रिवर्सल कैप्चर करेंगे, अगर डाउन साइड ही ट्रेंड बना के रखा तो फिर हम डाउन साइड की तरफ जाएंगे। इसमें इंपॉर्टेंट लेवल की बात की जाए तो 51,029 इंपॉर्टेंट लेवल है और 50,742 ये इंपॉर्टेंट लेवल है, ठीक है। अगर मार्केट मेरा यहाँ कहीं से ओपन हुआ क्लियर है। तो अगर ये ऊपर गया, ठीक है, तो यहाँ से हम लोग रिवर्सल प्लान करेंगे और इसके ऊपर क्लोजिंग दिया तो इसके ऊपर हम लोग बुलिश हो जाएँगे। अगर मार्केट नीचे गया, इसके नीचे क्लोजिंग दिया, ठीक है, तो फिर हम लोग बेयरिश हो जाएँगे और अदरवाइज क्लोजिंग नहीं मिला, यहाँ से रिवर्सल हुआ तो फिर हम लोग रिवर्सल प्लान करेंगे। अगर मार्केट इस रेंज में रहा तो फिर ये साइडवेज ही हो जाएगा, ठीक है। अगर सर क्या होता है, मार्केट यहाँ कहीं से ओपन हुआ, 300 पॉइंट आप बता रहे हो, चलो 250 पॉइंट से ओपन हुआ, तो फिर क्या करना, तो फिर सिंपली आपको वेट करना है इसको कैप्चर करने का, मतलब कि ये गैप को फिल करने का, उसके बाद यहाँ से रिवर्सल प्लान करिएगा। अदरवाइज मतलब कि ये इक्यावन हजार twenty nine, fifty one thousand twenty nine का जो लेवल है, अगर इसके ऊपर कहीं पे भी ओपन हुआ और ये टूटा, नीचे टूटा, तो फिर 51,000 तो ऑलरेडी स्ट्रॉन्ग साइकोलॉजिकल लेवल, अगर ये टूटा तो फिर मार्केट फिर बेयरिश ही हो जाएगा। दो तीन चीजें बताया हूं, दो तीन कंडीशन बताया हूं, तीनों दो तीन कंडीशंस को सभी को ध्यान में रखिएगा। ओपनिंग पे डिपेंड करता है बहुत ज्यादा कि मार्केट आज क्या कर सकता है। सेम चीज, सेम चीज निफ्टी फिफ्टी में भी करते हैं। अब देखो मैं यहाँ तो बोल नहीं सकता कि भैया यहाँ यहाँ ओपन हो सकता है डेली, क्योंकि जब मुझे पता है कि मार्केट डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास नीचे ओपन होगा, 120 पॉइंट के आसपास ये रहा, यहाँ कहीं पे ओपन होगा, तो इसी के हिसाब से लेवल्स पे हमें वो करना पड़ेगा ना। स्ट्रॉन्ग लेवल खोजा जाए, इसमें कौन कौन सा है, चौबीस सात सौ भी सही है, चौबीस ये वाला स्ट्रॉन्ग। देखते हैं यार, लाइव मार्केट में भी आपको अपडेट करना पड़ेगा क्योंकि आज मेनली ओपनिंग पे डिपेंड हो रहा है, ठीक है। वैसे आप मार्क कर लीजिएगा, 24,698 का लेवल है, 24,606 का लेवल है। अगर इन दोनों के बीच में मार्केट रहेगा तो हम कोई भी ट्रेड नहीं करेंगे, और अगर इसके ऊपर गया यहाँ तक प्रीवियस डे क्लोजिंग तक अगर मार्केट आया तो यहाँ से रिवर्सल प्लान करेंगे। अदरवाइज यहाँ चौबीस छः सौ वाला जो लेवल है इसके नीचे क्लोज मिला तो सीधे हमें टारगेट मिलेगा नीचे का। नीचे कौन सा टारगेट है, चौबीस छः सौ के नीचे ये रहा, चौबीस छः सौ के नीचे ये क्लोजिंग मिलेगा, तो सीधे ये टारगेट, ये टारगेट सीधे नीचे की तरफ बियरिश की तरफ आ सकता है। और अगर दो लाइन के बीच में फंस गया मार्केट, ठीक है, तो फिर भैया साइडवेज ही हो जाएगा, क्योंकि ह्यूज गैप डाउन है तो ह्यूज गैप डाउन में मोमेंटम खत्म हो जाता है। मजा तब आता है जब ऐसा मार्केट कंटिन्यू फॉल करे लाइव मार्केट में, और लाइव मार्केट में आप इसको कैप्चर करो तब मजा आता है, ठीक है। देखते हैं अब कहाँ से ओपन होता है, उस पर काफ़ी चीज़ें डिपेंड करेंगी कि कहाँ से ओपन होता है मार्केट, उसी पे, ठीक है। केमिकल्स जो लोग रखे हुए थे या फिर जो लोग कंटिन्यू बाय कर रहे थे उनके लिए थोड़ी सी बुरी खबर है, कारण कि टाटा केमिकल्स का प्रॉफिट ड्रॉप हुआ है 46%, ठीक है, मतलब सीधे से 50% प्रॉफिट नियर अबाउट डिक्रीज हो गया है, ठीक है। देखा जाए आईटी सेक्टर्स पे आप फोकस रख सकते हो, बहुत ज्यादा अच्छा न्यूज नहीं है, लेकिन हाँ न्यूज तो न्यूज होता है, क्लियर है। इन्फोसिस का प्रॉफिट इंक्रीज हुआ 2.2% से, क्लियर है। उसके बाद विप्रो का, विप्रो का भी और रेवेन्यू ग्रोथ 9.4 परसेंट से रेवेन्यू ग्रो हुआ है, ठीक है। तो आईटी सेक्टर पे आज फोकस रख सकते हो। एक्सिस बैंक की बात की जाए तो एक्सिस बैंक का भी प्रॉफिट जंप हुआ है 18 परसेंट से। माइंडट्री की बात की जाए तो प्रॉफिट ग्रो हुआ है इसका 10.3 परसेंट, ठीक है। तो थोड़ा सा आज आईटी सेक्टर पे आप फोकस रख सकते हो। पॉलीकैब इंडिया का भी प्रॉफिट 3.6 परसेंट से ग्रो हुआ है, ज्यादा बहुत अच्छा ड्रास्टिकली ग्रो नहीं हुआ है, लेकिन हाँ इन सभी STOCKS पे आप फोकस रख सकते हो, देख सकते हो। और जो पहले हम, जो पहले हम STOCKS डिस्कस कर चुके थे, जो ऑलरेडी आपके वॉच लिस्ट में एडेड होने चाहिए, उन पे तो आपको फोकस रखना ही है, ठीक है। तो बस आज के लिए इतने ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। लाइक शेयर सब्सक्राइब फॉलो सब कर दीजिएगा। जो भी टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन नहीं हुआ होगा ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पे आपको लाइव मार्केट में अपडेट मिलता है। अगर देख।